Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको आस माई की पूजा विधि और व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। यह व्रत वैशाख कृष्ण पक्ष की द्वितीया को किया जाता है। इस व्रत का उद्देश्य संतान की मंगल कामना एवं सुख सौभाग्य की प्राप्ति है। अधिकतर बाल बच्चे वाली महिलाएं ये व्रत करती हैं। इस दिन भोजन में नमक का प्रयोग नहीं किया जाता। तांबूल पर सफ़ेद चंदन से पुतली बनाकर चार कोड़ियों को रखकर पूजा की जाती है। इसके बाद चौक पूर कर कलश स्थापित किया जाता है और उसी के समीप आस माई की स्थापना की जाती है। पूजन के बाद बारह गोटियों वाला मंगलसूत्र महिलाएं धारण करती हैं। तो कथा इस प्रकार है। एक बार की बात है, एक राजा के एक लड़का था। वह बड़े लाड़ प्यार के कारण पाला गया था, इसलिए वह बिगड़ गया था। वह हमेशा पनघट पर बैठकर गुलेल से पनिहारियों की मटकी फोड़ देता था। सभी पनिहारन राजा के पास इसकी शिकायत लेकर गई। तब राजा ने उन सबको मिट्टी का घड़ा लेकर न जाने की आज्ञा दी और कहा कि सभी पीतल और तांबे के घड़े पानी भरने के लिए उपयोग में लेवें। परंतु राजकुमार की शैतानियां बढ़ती ही जा रही थी। अब वह उनकी बर्तनों को उलटकर पानी उड़ेल देता था और उनके पीतल और तांबे के बर्तनों को पत्थर से फोड़ देता था। इस बात को जानकर राजा बहुत क्रोधित हुए। उन्होंने अपने पुत्र को देश निकाला दे दिया। राजकुमार घोड़े पर बैठकर वन की ओर चला गया। मार्ग में उसकी भेंट चार बुढ़ी औरतों से हुई। अचानक राजकुमार का चाबुक नीचे गिर गया। उसने घोड़े से उतरकर चाबुक उठाया तो सभी बुढ़ियों ने सोचा कि उसने उनको प्रणाम किया है, मगर नज़दीक पहुंचने पर उन चारों बुढ़िया के पूछने पर राजकुमार ने बताया कि उसने चौथी बुढ़िया को प्रणाम किया है। वह चौथी बुढ़िया आस माई थी। वह बहुत प्रसन्न हुई और उसने उसे चार कोड़ियाँ देकर आशीर्वाद दिया कि जब तक ये कोड़ियाँ तुम्हारे पास रहेगी तुम्हें कोई हरा नहीं सकेगा, समस्त कार्यों में तुम्हें सफलता मिलेगी। आस माई का आशीर्वाद पाकर राजकुमार आगे चल दिया। वह भ्रमण करता हुआ एक देश की राजधानी में पहुंचा। वहां का राजा जुआ खेलने में बड़ा पारंगत था। वह कभी किसी से नहीं हारा था, किंतु राजकुमार ने राजा को जुए में हरा दिया और राजा का सारा राजपाट जुए में जीत लिया।
राजा का एक बूढ़ा मंत्री था। उसने राजा को सलाह दी कि यदि राजकुमारी का विवाह इसके साथ कर दिया जाए तो यह लड़का अपना हो जाएगा और राजपाट भी हमेशा अपने पास ही रहेगा। राजा ने मंत्री की बात मान ली और राजकुमारी का विवाह उसके साथ खुशी खुशी कर दिया। राजकुमारी बहुत ही शीलवान और सदाचारिणी थी। महल में सास ननद के अभाव में वह कपड़े की गुड़िया द्वारा सास और ननद की परिकल्पना करके उनके चरणों को आंचल पसार कर छूती और आशीर्वाद लेती थी। एक दिन यह सब करते हुए राजकुमार ने देख लिया और पूछा कि तुम ये क्या करती हो? राजकुमारी ने सास और ननद की सेवा करने की अपनी इच्छा प्रकट की। इस पर राजकुमार सेना लेकर अपने घर की ओर चल दिया। अपने पिता के यहाँ पहुँचने पर उसने देखा कि उसके माँ बाप निरंतर रोते रहते हैं। इस वजह से वो अंधे हो गए। पुत्र का समाचार पाकर राजा रानी बहुत प्रसन्न हुए। उनकी आंखों की रोशनी लौट आई। महल में प्रवेश करने पर बहू ने सास के चरण स्पर्श किए। सास के आशीर्वाद से कुछ दिन बाद उनके यहाँ एक सुंदर बालक का जन्म हुआ। आस माई की कृपा से राजा रानी के सारे कष्ट दूर हो गए। उसी समय से आस माई की पूजा और व्रत का विधान है। तो आज मैंने आपको आस माई के व्रत की कथा और विधि बताई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद।